इस वीडियो में हम लोग दी फार्म फर्स्ट एर के सब्जेक्ट फार्माकोकनोसी में टॉपिक एंटी डाइबिटिक्स के मल्टिपल च्वार्स को देखेंगे पेटेरो कार्पस का कोमन नेम कीनु है? पेटेरो कार्पस जेनरली जूस होता है जाएट एक्स्ट्रेक्ट रहता है पेटेरो कार्पस पेटेरो कार्पस का बायोजिकल सोर्ष पेटेरो कार्पस मार्सूपियम है पेटेरो कार्पस मार्सूपियम विलॉग करता है पेटेरो कारपस लीगुमिने से यह फैमली से बिलॉंग करता है Q2 नमबर 6 था है The main chemical constituent of पेटेरो कारपस इस पेटेरो कारपस का जो main chemical constituent है वो है किनो टैनिक एसीड एप्रोक 70 to 80% जो chemical constituent परजेंट रहता है पेटेरो कार्पस में वो कीनो टैनिक एसिड रहता है कीनो टैनिक एसिड नन गुलुकोसाइडल टैनिन है कीनो टैनिक एसिड इस नन गुलुकोसाइडल टैनिन question number 7 है when the solution of पेटेरो कार्पस drug is treated with ferrous sulfate which color is formed यह जनरली एक टेस्ट है पेटेरो कार्पस chemical constituent का जब पेटेरो कार्पस drug का solution हम treat करते हैं ferrous sulfate के साथ तो green color का formation होता है question number 8 है जिमनेमा is widely used for its dash activity जिमनेमा जो drug है वो anti-diabetic activity के कारण widely used होता है question number 9 है commonly जिमनेमा is known as commonly जिमनेमा को हम गुर्मर के नाम से जानते है question number 10 है what is the biological source of जिमनेमा जिमनेमा का biological source जिमनेमा सिल्वेस्टेरी है question number 11 है गुर्मर means that जिमनेमा consists of जिमनेमा का आम dried lips generally as an anti-diabetic use करते हैं इस वीडियो में बस इतना ही hope आपको वीडियो पशंद आया होगा वीडियो पशंद आया तो वीडियो को like करिए चैनल को subscribe करिए और वीडियो को share करिए करिए